Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, दिल का बहुत तेज़ी से धड़कना और धड़कन महसूस होना, पैल्पिटेशन की प्रॉब्लम और टैकीकार्डिया की प्रॉब्लम, ये बहुत ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम्स हैं। और आज के समय में हम लोग खाना ज़्यादा खाते हैं और फिज़िकल एक्सरसाइज कम करते हैं, टेंशन भी ज़्यादा लेते हैं, जिसके कारण ये प्रॉब्लम ज़्यादा हमें होती है। तो आज मैं आपको दो कॉम्बिनेशन बताऊंगा और दोनों को ही यूज़ करना है अगर आपको टैकीकार्डिया की प्रॉब्लम है या पैल्पिटेशन की प्रॉब्लम है, और आपकी समस्या बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी और हमेशा के लिए ठीक हो सकती है। तो ये वीडियो आखिरी तक ज़रूर देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है ये वीडियो। मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, और हाँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूं। और साथ ही साथ आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, मेरा ईमेल आईडी है kirtivikramsinghparihar@gmail.com। और हाँ, अगर आप मेरे प्यारे सब्सक्राइबर हैं तो कंसल्टेंसी फ्री है, बस आपको एक स्क्रीनशॉट डालने की ज़रूरत है, मैसेज आएगा, पे करने की ज़रूरत आपको नहीं है। ईमेल ज़रूर आप करिएगा, कभी भी कोई समस्या हो तो मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको आंसर देने की। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। दोस्तों, दिल का बहुत तेज़ी से धड़कना और जो धड़कन है वो महसूस होना, पैल्पिटेशन की अगर आपको समस्या है और बहुत ज़्यादा आप एंजियस भी रहते हैं, बहुत ज़्यादा टेंशन भी लेते हैं और आपका दिल ज़्यादा तेज़ी से धड़क रहा है, मतलब नॉर्मली जो दिल धड़कता है हमारा वो लगभग हर मिनट में, हालांकि ये काफ़ी वेराई करता है, ऐसा नहीं है कि इतना ही धड़के तभी सही है, ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन काफ़ी वेराई करता है, लेकिन फिर भी एक नॉर्मल रेंज है कि 65 से लेकर अगर 85 तक आपका दिल धड़क रहा है, आप रेस्ट कंडीशन में, ऐसा नहीं दौड़ते समय, रेस्ट कंडीशन में जब आप बैठे रहते हैं या सिंपल जो काम करते रहते हैं मोबाइल पे, टेप, मोबाइल पे, लैपटॉप पे, और घर पे बैठे हैं, किसी से बात कर रहे हैं, तो रेस्ट कंडीशन में अगर 65 से लेकर 85 तक आपका दिल धड़क रहा है तो ये बिल्कुल नॉर्मल है। लेकिन 85 से ज़्यादा आपकी दिल की धड़कन है तो थोड़ा सा टैकीकार्डिया है। लेकिन अगर आप बैठे हुए हैं और आपके दिल की धड़कन 90, 95, 100, 105 या उससे ज़्यादा है तो आपको टैकीकार्डिया की समस्या है। लेकिन ये समस्या ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको महसूस हो, लेकिन काफ़ी सारे पेशेंट को ये महसूस होती है, पैल्पिटेशन महसूस होता है और फिर वो टेंशन लेते हैं और जैसे ही टेंशन लेते हैं तो और तेज़ी से उनका दिल धड़कने लगता है। अमूमन नॉर्मली ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको दिल की कोई बीमारी है तभी आपका तेज़ी से दिल धड़क रहा है। ये सिंपली एनजाइटी के कारण, टेंशन के कारण या बहुत ज़्यादा सोचने के कारण या नींद नहीं आई है उसके कारण या गैस बन गई है उसके कारण हो सकता है। तो ज़्यादातर 90 परसेंट केसेस में जो टैकीकार्डिया की प्रॉब्लम है वो फंक्शनल होती है। फंक्शनल का मतलब कि आपको कोई बीमारी नहीं है, सिंपल कुछ ना कुछ हल्का फुल्का है जिसके कारण आपका दिल तेज़ी से धड़क रहा है, लेकिन आप परेशान हैं और आप डॉक्टर टू डॉक्टर घूम रहे हैं, कार्डियोलॉजिस्ट को दिखा रहे हैं, दवा वो देते हैं तो आपको आराम लग जाता है और आप कुछ दिन दवा खाते हैं, उसके बाद आपकी समस्या जो है वो ठीक हो जाती है, लेकिन दवा बंद कर देते हैं तो फिर से आप टेंशन लेने लगते हैं और फिर से ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है। तो मैंने आ, कुछ पेशेंट को जिनको टैकीकार्डिया की प्रॉब्लम है और मोस्टली पैल्पिटेशन की प्रॉब्लम है, जिनको कोई हार्ट डिसीज़ नहीं है, मैं ये इस वीडियो में ये नहीं बोल रहा हूँ कि अगर आपको कोई हार्ट डिसीज़ हो उसके कारण आपको टैकीकार्डिया है तो आप ये दवा लीजिए। मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर आपको कोई बीमारी नहीं है, सिंपल एनजाइटी, टेंशन, नींद ना आना, गैस की प्रॉब्लम, फिज़िकल एक्टिविटी ना होने के कारण और समय पे ना सोने के कारण, खाना ज़्यादा खाने के कारण, ऑयली खाने के कारण, होता क्या है कि जब आप थोड़ी सी भी फिज़िकल एक्टिविटी करते हैं तो दिल तेज़ी से धड़कता है और आप उसे महसूस करने लगते हैं और फिर टेंशन लेते हैं तो और तेज़ी से धड़कने लगता है। तो इसे ठीक करने के लिए आपको कौन सी दवा यूज़ करनी चाहिए Homeopathy में? हालांकि मैं आपको ये सजेशन दूंगा कि सबसे पहले आप बिना दवा के आप ये सोचें कि आपको कोई बीमारी नहीं है और धीरे-धीरे अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटी बढ़ाएं। पहले टहलना शुरू करें लगभग 15-20 मिनट और फिर उसके बाद अगर आप यंग एज में हैं और एक बार कार्डियोलॉजिस्ट को दिखा लिए हैं और कार्डियोलॉजिस्ट ने पूरी जांच करने के बाद पता चला है कि आपको कोई समस्या नहीं है, तो आप थोड़ा दौड़ना भी चालू करें कुछ दिनों बाद। नहीं तो अगर आप सिंपली एक डेढ़ घंटे टहलेंगे और थोड़ा पसीना आपका निकलेगा तो आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। लेकिन फिर भी आप चाहते हैं कि नहीं मैं दवा लूँगा और दवा से ही ठीक होऊंगा, तो एलोपैथिक मेडिसिन लेने से बेहतर है कि ऐसी प्रॉब्लम के लिए जो कि कोई सोचा जाए तो कोई समस्या है ही नहीं, लेकिन फिर भी आपके लिए और बहुत सारे लोगों के लिए समस्या है, तो दो कॉम्बिनेशन लीजिए। पहला कॉम्बिनेशन डाइल्यूशन का है, Homeopathic Medicine है, दो बैच फ्लावर मेडिसिन्स को आपको मिलाना है। पहली बैच फ्लावर Homeopathic Medicine है एस्पेन, इस पर मैंने एक वीडियो बनाया था। ऐसे पेशेंट जिनको डर बहुत ज़्यादा लगता है और डर लगने के कारण घबराहट होने लगती है, छोटी-छोटी बातों से वो डर जाते हैं, बाहर जाने से कोई जा रहा है तो उसका एक्सीडेंट ना हो जाए, कुछ हो ना जाए, मतलब डर अगर आपको एक्सेसिव लगता है और डर के कारण फिर एंजाइटी होती है, पैल्पिटेशन होता है, तो एस्पेन बहुत अच्छी मेडिसिन है। एस्पेन आप थर्टी सी एच पोटेंसी में यूज़ करें। और दूसरी मेडिसिन है रेस्क्यू remedy.
दोस्तों rescue remedy Bach flower medicine का कॉम्बिनेशन है एक, और पांच मेडिसिन इसमें ऑलरेडी एक कॉम्बिनेशन है, लेकिन मैं इस एस्पेन और रेस्क्यू remedy को मिला के मैंने पेशेंट्स को दिया और रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिले, तो ये कॉम्बिनेशन आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। आप रेस्क्यू remedy यूज़ करें। रेस्क्यू remedy से डर, घबराहट, बेचैनी, नींद की समस्या, ये सब जो आपकी बोला जाए तो जो साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं वो पूरी तरीके से ठीक हो जाएंगे। तो रेस्क्यू remedy से डर, घबराहट, नींद की समस्या ये पूरी तरीके से आपकी ठीक हो जाएगी। तो एस्पेन और रेस्क्यू remedy इन दोनों को आपको मिलाना है। थर्टी सी एच पोटेंसी में आती है, पिक्चर आपको दिख रही है। बराबर मात्रा में मिलाइएगा, तीस तीस एम एल की फाइल ही आएगी और एक हंड्रेड एम एल की खाली सीसी लीजिएगा, उसमें दस दस एम एल भी मिला सकते हैं। तो मैं यही रिकमेंड करूँगा कि शुरुआत में दस दस एम एल मिलाएं, बाकी रखे रहने दें। बहुत दोनों अच्छी दवाइयाँ हैं और दोनों पे मेरे वीडियोज़ हैं, तो ज़रूर आप देख लीजिएगा, आपको पूरी जानकारी उसमें मिल जाएगी। और मिलाने के बाद आपको अगर पैल्पिटेशन और टैकीकार्डिया की प्रॉब्लम है तो दो बूंद सुबह पिएँ, दो बूंद दोपहर में पिएँ और दो बूंद रात में पिएँ। तीन बार पिएँ शुरुआत में, और मुझे लगता है कि लगभग पाँच छः दिन में आपको आराम लग जाएगा। तो फिर आप ये मेडिसिन कंटिन्यू करिएगा और दिन में दो बार लेते रहिए, और ये मेडिसिन जब तक लीजिए जब तक आपकी समस्या पूरी तरीके से ठीक ना हो जाए। इसके अलावा एक मदर टिंचर कॉम्बिनेशन है और वो भी बहुत सिंपल कॉम्बिनेशन है, उसमें बहुत ज़्यादा मेडिसिन नहीं है। दो ही दवा है, क्रेटेगस मदर टिंचर और Arjuna mother tincture. Crataegus heart के लिए Homeopathy की सबसे बेस्ट टॉनिक है, हार्ट टॉनिक है। तो कोई भी समस्या है अगर आपको हार्ट में तो ये मेडिसिन बहुत अच्छी है। और ख़ासकर अगर पैल्पिटेशन की प्रॉब्लम है, बार-बार आपका दिल बहुत तेज़ी से धड़क जाता है और बहुत जल्दी कुछ भी हल्का काम करने में दिल तेज़ी से धड़कने लगता है या हल्के सा बात सोचने में दिल तेज़ी से धड़कने लगता है, तो क्रेटेगस उसे ठीक करेगा। तो क्रेटेगस मदर टिंचर में यूज़ करिएगा। और अर्जुना आपने सुना ही होगा, अर्जुना, अर्जुन की छाल हार्ट के लिए कितनी अच्छी होती है, पैल्पिटेशन को ये ठीक करती है, टैकीकार्डिया को ठीक करती है। इवन अगर ब्रेडिकार्डिया की प्रॉब्लम है वो भी ठीक होता है, और कुछ और समस्या है जैसे अगर आपको थोड़ा ब्लड प्रेशर भी बढ़ रहा है तो वो भी ठीक होता है। तो अर्जुना मदर टिंचर और क्रेटेगस मदर टिंचर ये दोनों को आप बराबर मात्रा में मिलाएं। इसे भी आप थर्टी थर्टी एम एल में खरीद लीजिएगा, मोस्टली शॉबे की या एस बी एल की या डॉक्टर रेकवेग की। और फिर आप आधा कप पानी लीजिए, उसमें अर्जुना मदर टिंचर दस बूंद डालिए और उसी पानी में आप क्रेटेगस मदर टिंचर भी दस बूंद डाल दीजिए, या दोनों को बराबर मात्रा में मिला के भी रख सकते हैं, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि दोनों दवा आपको अलग-अलग भी कभी-कभी यूज़ हो जाए। तो आप आधा कप पानी लीजिए, अर्जुना दस बूंद डालिए, क्रेटेगस मदर टिंचर दस बूंद डालिए और फिर आप उसे पी लीजिए।
ऐसा आप दिन में दो बार सुबह शाम करिए। तो दिन में तीन बार आपको एस्पेन और रेस्क्यू रेमेडी वाला कॉम्बिनेशन लेना है और दिन में दो बार अर्जुना और क्रेटेगस वाला कॉम्बिनेशन लेना है। ये दवा आप पाँच छः दिन, सात दिन लीजिए और फिर अगर आपको आराम दिखता है, अच्छा लगने लगता है और थोड़ा सा टैकीकार्डिया की प्रॉब्लम, पैल्पिटेशन की प्रॉब्लम कम हो जाती है, आपको नींद अच्छी आती है, टेंशन कम होती है, तो फिर आप ये मेडिसिन कंटिन्यू करें। लेकिन मैं आपको एक चीज़ और रिकमेंड करूँगा, थोड़ा सा योगा करें, अनुलोम विलोम, कपालभाति, हल्का फुल्का फिज़िकल एक्सरसाइज, थोड़ा सा टहलें, ज़्यादा नहीं, जिम जाने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, बिल्कुल आप सिंपली टहलें बस और कुछ ना करें। तो अगर आप पंद्रह बीस मिनट टहलते हैं, नींद अच्छी आती है, तो फिर आपकी ये समस्या ठीक हो जाएगी हमेशा के लिए। तो एक महीने दो महीने ये मेडिसिन लेके देखिएगा और आपकी प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक हो सकती है। ये दवा बहुत अच्छी है और मैंने काफ़ी सारे पेशेंट को दिए और रिज़ल्ट्स लगभग सभी में मिला है। तो मुझे आशा है कि आपको अगर ये समस्या है तो आपको रिज़ल्ट मिलेगा। इसमें मेरा एक पुराना वीडियो भी है, लेकिन ये इस मेडिसिन से थोड़ा अभी काफ़ी सारे पेशेंट को रिज़ल्ट्स ज़्यादा अच्छे मिल रहे हैं, तो ये वाली मेडिसिन आप लेके देखिएगा, आपको रिज़ल्ट्स ज़्यादा अच्छे मिलेंगे। बहुत ही बढ़िया दवा है और ज़रूर आप ये मेडिसिन यूज़ करके देखिए। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का subscribe का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, तो इसको देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर subscribe करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद। Thank you so much.